शाहपुरा में तेल के पीपों से भरे ट्रक में लगी आग, लाखों का हुआ नुकसान। शाहपुरा पुलिस थाने से मात्र 150 मीटर की दूरी पर जिला कलेक्टर शाहपुरा के निवास स्थान के ठीक बाहर विगत मध्य रात्रि में तेल के पीपों से भरे ट्रक में अचानक आग लग जाने से पूरा ट्रक और तेल के पीपेश हुआ हो गए। हादसे के कारण लगभग तीन घंटे तक जाम रहा। शाहपुरा के पुलिस उप अधीक्षक रमेश चंद्र तिवारी की अगुवाई में पहुंचे। पुलिस ने ट्रक में से चालक और उसके सहयोगी को सुरक्षित बाहर निकाला तथा बाद में तीन घंटे की मशक्कत पर जाम को खुलवाया जा सका। आग से लाखों रुपए का नुकसान होने का प्रारंभिक आकलन लगाया गया है। पुलिस उपाधीक्षक तिवारी ने बताया कि ट्रक नंबर आजे शून्य छह जीबी एक छह पाँच पाँच का चालक बालमुकुंद पुत्र गोपाल मीणा उम्र 35 वर्ष निवासी बासे अपने सहयोगी लेखराज पुत्र गोपाल मीणा निवासी उगाना खेड़ा थाना केकड़ी इसी ट्रक के अंदर सरसों के तेल के पीपे भरकर उदयपुर जा रहे थे। विगत रात्रि करीब दो तीस एम पर कस्बा चौकी शाहपुरा के पास रात्रि गश्त कर रहे एएसआई पीताम्बर सिंह को ट्रक मिला जिसमें पीछे वाले टायर में पंक्चर हो रहा था। वे आग की चिंगारियां निकल रही थी। एएसआई ने ट्रक को रोकने का प्रयास किया, लेकिन ड्राइवर ट्रक को भगाकर ले गया। कलेक्टर निवास के सामने पहुंचते ही ट्रक में आग लग गई। सूचना पर पुलिस उपाधीक्षक रमेश तिवारी, मैं प्रभाती लाल मीणा थाना प्रभारी, चौकी प्रभारी माया शाहपुरा पुलिस जाब्ते के मौके पर पहुंचे। बराक ड्राइवर व सहयोगी को सुरक्षित बाहर निकाला। शाहपुरा, जहाजपुर एवं हिंदुस्तान जिंक से फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मंगवाकर आग पर काबू पाया गया। आग लगने से ट्रक व सरसों के तेल के पीपे जलकर पूरी तरह नष्ट हो गए। मौके पर शांति है।